Hello everyone, welcome to Cherry Aspirants तो आज का जो वीडियो है वो CBSC ने जो Class 10th का exam लिया है English का, ठीक है? उसका हम लोग answer की check करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं, आज का paper काफी tough रहा बच्चों को काफी ये उलजाया रहा ठीक है? तो चलिए हम शुरू करते हैं question number 1 से आते हैं तो question number 1 का answer हो जाएगा बच्चो question number 1 का option हो जाएगा B question number 2 question में आते हैं उसका answer हो जाएगा बच्चो B, option number B question number 3 का हो जाएगा बच्चो option number A question number 4 का हो जाएगा question number 4 का हो जाएगा बच्चो D ठीक है? question number 5 का हो जाएगा question number 5 में आते है question number 5 का हो जाएगा question number 5 का ये a हो जाएगा question number 6 का हो जाएगा question number 6 का question number 6 का question number 7 में आते है question number 7 का भी हो जाएगा यहाँ पर option c question number 7 का question number 7 का c हो जाएगा question number 8 का हो जाएगा question number 8 का हो जाएगा B, आपका, ठीक है, mistake से गलती हो गया Question number 9 का हो जाएगा बच्चो, ठीक है 9 का हो जाएगा C, 9 का C हो जाएगा, ठीक है Question number 10 में आब आते हैं, 10 का हो जाएगा, option Question number 10 का, D, ठीक है, never make a mistake, D Question number 11 का हो जाएगा बच्चो, आब आते हैं Quesion number 11 का हो जाएगा D Quesion number 12 का हो जाएगा A Quesion number 12 का क्या हो जाएगा A Quesion number 13 का हो जाएगा D Quesion number 14 का हो जाएगा C Quesion number 14 का C हो जाएगा Quesion number 15 का हो जाएगा बच्छो A Quesion number 15 का क्या हो जाएगा A यहाँ पर ठीक है Question number 16 का हो जाएगा 16 का B Question number 16 का हो जाएगा B Question number 17 में आवा आते हैं Question number 17 का हो जाएगा बच्चो B Option B Question number 18 का हो जाएगा Option number 18 का B ठीक तो चलिए हम लोग grammar section में आते हैं Grammar section में यहाँ पे जो 19 नमबर से सुरू हो रहा है Grammar section का हम लोग question answer देखेंगे कि उसका कौन सा option सही होगा तो 19 का हो जाएगा बच्चो Option number C 20 का हो जाएगा बच्चो Option B मच सुगर होगा ठीक है फिर हो जाएगा 21 का Option number 21 का हो जाएगा Option number A 21 का Option number A हो जाएगा बच्चो ठीक है 21 का फिर 22 का हो जाएगा Option number 22 का C हो जाएगा 22 का C 22 का C हो जाएगा फिर 23 का हो जाएगा C 23 का हो जाएगा C 24 का हो जाएगा C 24 का C अगर किसी में थोड़ा बहूत दिक्कत रहा होगा तो आप इन गमेंट में देख ले ठीक है ओफिस्यल से वहाँ पर मिला के फिर कुछ एक दो जो थोड़ी बहुत गलती रही होगी उसको वहाँ पर सुधार दिया जाएगा आप वहाँ से मिला लेना question number 25 में आप हम लोग चलते हैं 24 का मैंने बताया option C ठीक है 24 का 25 में आप हम लोग चलते हैं 25 का हो जाएगा बच्चों option C 26 का हो जाएगा option B ठीक है 26 का option B 27 का option D और 28 का option हो जाएगा आपका 28 का option B और 29 का हो जाएगा बच्चों A 29 का हो जाएगा A और 30 का हो जाएगा आपका D ठीक है फिर आगे चलते हैं 31 में 31 में 31 का हो जाएगा answer option D 32 का हो जाएगा B और 33 का हो जाएगा A ठीक है फिर आगे चलते हैं 34 में तो 34 को आप पिन कमेंट में देख लेना मैं वहाँ डाल दूँगा ठीक है 35 में चलते हैं 35 है option B 36 में फिर आते हैं हम ठीक है 36 में जो आपका है ठीक है 36 नंबर में का answer हो जाएगा बच्चों यहाँ पर 36 का B 36 का क्या हो जाएगा option B ठीक है 37 का answer हो जाएगा बच्चों option A 37 का हो जाएगा ठीक से मिला लो आप option A 38 का हो जाएगा B और 39 का हो जाएगा D ठीक है फिर चलते हैं 40 का हो जाएगा बच्चों option 40 का B फिर 41 में आते हैं हम लोग 41 का हो जाएगा B ठीक है 41 का हो जाएगा B option B होगा और 42 का हो जाएगा D 43 का हो जाएगा बच्चों C 43 का C 44 का हो जाएगा B option B होगा there is a tall grass around it ठीक है फिर 46 का हो जाएगा बच्चों option A 46 का 47 का हो जाएगा B 47 का B आप चेक कर लो 47 का B हो जाएगा is right and third is wrong 48 का हो जाएगा बच्चों option C 48 का option हो जाएगा C 49 का हो जाएगा C और 50 का हो जाएगा बच्चों यहाँ पर A 50 का हो जाएगा A 51 का हो जाएगा बच्चों 51 का ठीक है A 51 का क्या हो जाएगा A और 52 का हो जाएगा आपका B 52 का B हो जाएगा thoughtful ठीक है फिर 53 का हो जाएगा बच्चों option B 53 का option B हो जाएगा ठीक है फिर 54 का हो जाएगा बच्चो option 54 का हो जाएगा option number B 54 का B 55 का हो जाएगा A 56 का हो जाएगा C 57 का हो जाएगा यहाँ पर A 57 का हो जाएगा बच्चो A ठीक है 57 का क्या होगा A यानि Ais 57 का A 58 का हो जाएगा A 59 का हो जाएगा D 60 का हो जाएगा बच्चो आपका option number C अगर किसी भी तरह का कोई दिक्कत हो तो pin comment में आप देख लेना वहाँ पे आपको लिग दिया जाएगा ठीक है? थोड़े बहुत काफी paper tough रहा बच्चों को थोड़े दिक्कत हुआ अप pin comment में official website से चेक कर लेना Thank you